हलो स्टूडेंस आज हम लोग एनर्जी बैंड गैप का प्रैक्टिकल करेंगे इस प्रैक्टिकल में हम सेमी कंडुक्टर मेटेरियल का एनर्जी बैंड गैप फाइंड करेंगे तो ये semi conductor material के energy band gap को find करने के लिए kit है यहाँ पर एक voltmeter लगा हुआ है और यहाँ एक emitter लगा हुआ है और इस kit में एक oven लगा हुआ है और इस oven के अंदर ही हम लोग semi conductor material को रखते हैं इस oven से होकर एक thermometer लगा हुआ है जिसकी सायता से हम लोग temperature को major करते हैं तो इस oven में हम लोग germanium semiconductor लिए हैं जिसका energy band gap 0.7 electron volt होता है अब हम लोग देखते हैं किसका reading कैसे लेना है तो सबसे पहले आप लोग ये table बना लीजेगा first में serial number रहेगा दूसरा temperature जो की degree centigrade में है उसके बाद current और फिर temperature को हम लोग को Kelvin में convert करना है उसके बाद ये 10 raised to power 3 by T है और last log is है ठीक है तो अब हम लोग देखते हैं कि reading कैसे लेना है तो सबसे पहले हम लोग इस on के switch को on करेंगे और जैसे on के switch on हो जाएगा हम लोग का temperature increase होगा और temperature लगभग 70 to 75 तक increase करना है जैसे temperature 70 to 75 increase हो जाए हम लोग को on को बंद कर देना है ठीक है तो मालो मैं temperature को 75 तक increase किया 75 तक increase होने के बाद on को off कर दिया और जैसे on को off किया मैंने 75 degree centigrade temperature पर जितना भी current है उसको note कर लिया ठीक है अब 75 degree centigrade के बाद मैं on को बंद कर दिया है तो on को बंद होने से हम लोग का temperature भी अब कम होगा अब temperature जैसे ही 70 पर पहुंचता है हम लोग फिर से इस current की reading को note करेंगे ठीक है वैसे 55 के difference में हम लोग को current note करते जाना है अभी 70 पर किये फिर जैसे temperature 65 होगा 65 पर जितना भी current आ रहा है उसको note करना है फिर 60 के बाद 55 ऐसे करके 45 या 40 तक कर लेना है ठीक है तो यहाँ पर हम लोग table देखते हैं तो table में देखेंगे तो मैंने 72 से start किया है 72 पर जितना temperature के बाद जितना भी हम लोग को current मिला था उसको note कर लिए तो हम लोग फिर से 5 degree centigrade कम तो 67 के बाद 62 पर जो भी current आ रहा है उसको note कर लिए फिर 57 पर जो current आ रहा है ऐसा करते करते 32 तक जो भी हम लोग का current आ रहा है उसको note कर लिए अब हम लोग क्या करेंगे कि यह temperature मिला है हम लोग को वो degree centigrade में मिला है उसको हम लोग Kelvin में convert कर लेंगे ठीक है और Kelvin में convert करने के बाद हम लोग calculation करेंगे 10 raise to power 3 by T और log is का ठीक है यह हम लोग का is है और यह हम लोग का temperature T है तो हमने यह देखिए पूरा calculation कर लिया है ठीक है अब हम लोग को 10 raise to power 3 by T और log is के बीच में graph plot करना है और graph plot करने के बाद जो हम लोग का easy होता है जो की energy band gap होता है वो slope upon minus 5.036 electron volt होता है ठीक है तो हम लोग 10 raise to power 3 by T और log is के बीच में जो graph draw करेंगे उसका जो slope आएगा उसको minus 5.036 से divide करेंगे तो हम लोग का energy band gap निकल जाएगा ठीक है तो हम लोग सबसे पहले graph plot करते हैं तो graph हम लोग को plot करना है 10 raise to power 3 by T और log is के बीच में ठीक है तो यह हम लोग का 10 raise to power 3 by T का table है और यह log is का अब हम लोग को graph plot करने के लिए सबसे पहले x axis में 10 raise to power 3 by T ले ले लेंगे और y axis में log is ले लेंगे तो हम लोग reading से देखते हैं कि जो तो हम लोग का 10 raise to power 3 by T है वो बढ़ रहा है लेकिन हम लोग का log is घट रहा है ठीक है तो graph कुछ ऐसे plot होगा decreasing order में ठीक तो यह हम लोग का graph plot हो गया graph plot करने के बाद हम लोग को easy निकालना है तो easy equal to होता है slope by minus 5.036 electron volt तो हम लोग को इस graph से slope निकालना है तो slope निकालने के लिए हम लोग 2 point ले लेते हैं तो माल लोग y axis पर log is है तो log is से 2 point लेते हैं मालो में लेता हूँ 1.672 और 1.431 ठीक है तो slope क्या होता है slope equal to y2 minus y1 upon x2 minus x1 तो y2 में ले रहूं 1.431 minus y1 हो जाएगा 1.672 upon x2 minus x1 तो x2 2.985 minus 2.898 तो हम लोग जब इसका calculation करेंगे तो आएगा minus 2.77 ठीक है अब हम लोग इस minus 2.77 जो slope आया है उसको यहाँ पर जो slope लिखा है उसकी जगा substitute कर देंगे तो easy आएगा हम लोग का minus 2.77 upon minus 5.036 और जब इसका calculation करते हैं तो 0.55 electron volt आता है यही हम लोग के semiconductor material के लिए energy band gap है ठीक है तो semiconductor material के लिए हम लोग का जो practical value आया है वो 0.55 electron volt आया है लेकिन इसका जो standard value होता है germanium के लिए 0.7 electron volt होता है तो कुछ error आ रहा है तो हम लोग उसका percentage error find कर लेंगे तो percentage error equal to क्या होता है standard value minus experimental value upon standard value into 100 तो standard value है 0.7 minus experimental value 0.55 upon 0.7 into 100 तो लग भग यह 21.41 percentage के आसपास error आ रहा है ठीक है तो यह हम लोग का practical complete हुआ energy band gap के लिए थैंक यू डिए अग्या